आप सभी का स्वागत है। आज इस चैनल पर हम ये दिखाएँगे कि हमारे कृषक श्री ब्रह्मपाल सिंह, जो बालापुर जनपद बिजनौर के रहने वाले हैं, इन्होंने ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई 2013 में शुरुआत की थी और तब से लेकर के इनको प्रदेश स्तर के पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। और चाहे पेंडी प्रबंधन का काम हो, चाहे ट्रेंच की प्लांटिंग हो, इस प्लाट को आप देख रहे हैं कि इन्होंने बहुत बेहतर तरीके से इसका प्रबंधन किया हुआ है। पूरे खेत की चारों तरफ़ से वे सोलर फेंसिंग की गई है और अक्टूबर के महीने में इन्होंने इस बार बुआई की थी। पहले सितंबर में करते थे, लेकिन इस बार किन्हीं कारणों से अक्टूबर के महीने में बुआई की गई। खासतौर से बीज का चयन है, स्वस्थ बीज के गन्ने की बुआई करते हैं और एक गन्ने का वज़न कम से कम दो किलोग्राम या इससे भी अच्छा गन्ना अगर मिल जाए तो उसकी बुआई करते हैं। अच्छा बीज अगर चयन करेंगे तो निश्चित तौर से अच्छा उत्पादन होगा। बीज का शोधन बेविस्टीन से भी और साथ में अगर गौमूत्र से भी कर लिया जाए तो उसका जर्मिनेशन अच्छा होता है। ऊपरी हिस्से के बीज की बुआई इनके द्वारा की जाती है। अभी इन्होंने एक खेत अपना छोड़ रखा है, एक प्लाट छोड़ रखा है जिसमें ढैंचे की बुआई करेंगे, उसको पलट के और फिर गन्ने की बुआई करेंगे, जिससे कि जो संतुलित मात्रा में पोषक तत्व गन्ने के पौधे को साल भर चाहिए, दो साल चाहिए, अगर पेंडी भी आप लेते हैं तीन साल तक तो चाहिए, वो बहुत आसानी से मिल जाते हैं। और जो ज़मीन की खुराक है, ज़मीन का जो फिजिकल प्रॉपर्टी हैं, चाहे जल धारण करने की क्षमता हो और चाहे पौधे को सपोर्ट देने की क्षमता हो और चाहे पोषक तत्वों को उपलब्ध कराने की क्षमता हो, चाहे वातायन हो ज़मीन के अंदर, वो बेहतर हो जाता है अगर हम ग्रीन मैन्योरिंग पहले से कर लेते हैं। आप इस खेत को देख रहे हैं, साढ़े चार फीट की दूरी पर गन्ने की बुआई दो आंख के टुकड़े से इन्होंने किया था। कुछ हिस्से में सिंगल बड से एक आंख के टुकड़े की बुआई की गई है। जो खेत तैयार किया गया, खेत की गहरी जुताई 30 सेंटीमीटर सब सॉइलर से की गई है, जिससे कि जो नीचे की परत है वो टूट जाए और हमारा एरेशन भी अच्छा हो जाए और साथ ही में जो सब सॉइल मॉइस्चर है, सब सॉइल जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी पौधे को आसानी से मिल सकें और पौधे की जो गन्ने की जड़ें हैं वो गहराई तक विकसित हो सकें। इस लिहाज से गहरी जुताई इस खेत की की गई है। और बोते समय विशेष तौर से ध्यान रखा गया है कि बैलेंस संतुलित मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सूक्ष्म पोषक तत्वों को यहाँ पर दिया गया है, ज़्यादा नहीं दिया गया है। सिंगल सुपर फास्फेट का प्रयोग किया गया है जिसमें सल्फर भी होती है और फास्फोरस भी होती है। एक एकड़ में चार बैग सिंगल सुपर फास्फेट, एक बैग म्यूरेट ऑफ पोटास का प्रयोग किया गया है, एक बैग यूरिया का प्रयोग किया गया है। अगर किसान भाई निश्चित तौर से इसमें से कोई खाद अगर नहीं डालते हैं तो उनको इसका नुकसान होता है। फास्फोरस और यूरिया भी ज़रूरी है पौधे के बढ़वार के लिए। फास्फोरस कम से कम रूट फॉर्मेशन के लिए, रूट की ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। ट्रेंच किसानों की बनी रहनी चाहिए। जब तक आप ट्रेंच की जो गहराई है 25 से 30 सेंटीमीटर नहीं करेंगे, तब तक ट्रेंच आपकी बनी नहीं रहेगी। ट्रेंच का बहुत बड़ा महत्व है। सन 2013 का जो इनका प्लाट था, उसमें ट्रेंच गहरी थी। इस प्लाट में थोड़ी सी ट्रेंच इन्होंने अभी से बंद कर दी है, जिसके कारण जो गन्ने के नए किले निकले हैं, वो मैंने अभी इनको बताया कि जो नए किले निकले हैं, जो नए टिलर्स निकले हैं, उनकी थोड़ी सी मोटाई कम है। लेकिन अगर ट्रेंच को बनाए रखा जाए तो निश्चित तौर से उनकी जो मोटाई है, वो अच्छी प्राप्त की जा सकती है। गन्ने एक सार होंगे। साथ में जो बायोडिकम्पोजर है, उसका भी प्रयोग किया गया है। और समय समय पर एन पी के जो वाटर सॉल्युबल है, उन्नीस उन्नीस उन्नीस, और इसके अलावा जो यूरिया फास है और जिसमें केवल पोटास होती है, इनका तीनों का स्प्रे डेढ़ से दो प्रतिशत का फोलियर स्प्रे इसमें किया जाएगा और किया, एक बार किया जा चुका है। आप देख रहे हैं कि अगर हम साढ़े चार फीट की दूरी पर गन्ने की बुआई इस तरीके से कर लें तो जो हमारा अभी तक खेत का मैनुअल प्रबंधन था, श्रम आधारित था, उसको हम काफ़ी हद तक छोटे ट्रैक्टर के माध्यम से कर सकते हैं। अगर इस तरीके से हम खेत का प्रबंधन कर लें तो निश्चित तौर से आप देखेंगे कि गन्ना कितना ग्रीन है। अगर पत्तियाँ हमारी बहुत हरी हैं तो निश्चित है कि इसमें फोटोसिंथेसिस की जो प्रक्रिया है, जो खाद्य पदार्थ बनाने की प्रक्रिया है, वो बेहतर तरीके से हो रही है, इसलिए गन्ना अच्छा है। मैं किसान भाइयों से अनुरोध करता हूँ कि इस वीडियो को फॉलो करें। यहाँ पर जो हमने एक पेड़ी का प्लाट भी दिखाया है, रैटून का प्लाट दिखाया है, जिसमें गन्ने की पत्तियों को ट्रेस मल्चर से मिला करके और जिस प्लाट को आप देख रहे हैं ट्रेस मल्चर से मिला करके और ज़मीन में मिला दिया गया है, जिससे पत्तियाँ खाद बन गई हैं और पोषक तत्व जिससे कि उपलब्ध हो पा रहा है और पत्ती को जलाया नहीं गया है। इस प्रक्रिया को भी किसान भाई फॉलो कर सकते हैं, जिसको हमारे किसान ब्रह्मपाल सिंह ने किया है। मैं इन्हीं बातों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।